Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Vodafone Idea लिमिटेड के लिए और भारती airtel के लिए और jio के लिए, टेलीकॉम सेक्टर के लिए बेसिकली बातचीत करेंगे। एक बढ़िया खबर है, आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ, डिस्कस करना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले आप लोगों से दो रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहले रिक्वेस्ट तो यही है कि अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेक श्योर कि सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, ताकि दोस्तों आपको कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। और दूसरी चीज़, अगर आपको Demat या trading account ओपन कराना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। दोस्तों, अगर हम बात करें सीधे खबर की, तो बाकी चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे, खबर की बात करते हैं सीधे। खबर ये है दोस्तों कि टैरिफ हाइक हम लोगों को फिर से एक बार देखने को मिल सकती है। जैसा कि आप टॉप पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, phone bills likely to go up as telecos tariff mulls another round of tariff hike. दोस्तों, यहाँ पे टेलीकॉम ऑपरेटर्स ऐसा बताया जा रहा है कि it is most most likely कि सेकेंड राउंड ऑफ टैरिफ हमें जल्द ही होती हुई दिखाई दे सकती है। इवन आपको पता होना चाहिए कि जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं इनको भली भांति पता है कि जो लो पेइंग कस्टमर्स हैं इनके नेटवर्क से वो छोड़ के जा रहे हैं, और ये खुद भी अपनी साइड से, जैसा कि रिलायंस jio की तरफ से किया गया कि ये जो लो पेइंग कस्टमर्स हैं इनको वीड आउट कर रहे हैं ताकि इनके पास जो सब्सक्राइबर बेस रहे वो क्वालिटी सब्सक्राइबर्स रहें, एक्टिव सब्सक्राइबर्स रहें, ताकि वो मंथली या क्वार्टरली या फिर ईयरली जिस तरीके का उनका अपना बेटर तरीका है उस तरीके से उसको रिचार्ज करें, कस्टमर्स जुड़े रहें इनके नेटवर्क से। तो यहाँ पे अगर दिसंबर 2021 के बाद अगर second round of tariff, tariff hike अगर हमें देखने को मिलती है तो डेफिनेटली दोनों तीनों कंपनीज़ के ए आर पी यू के अंदर एवरेज रिवेन्यू पर यूज़र के अंदर बढ़िया एक और हमें ग्रोथ देखने को मिलेगी। यहाँ पे एक्सपर्ट्स का मानना है कि second round of tariff hike हमें इमीडिएटली तुरंत जो है देखने को नहीं मिल सकती है, क्योंकि अभी फर्स्ट राउंड ऑफ टैरिफ जो हाइक हुई थी उसमें या उसका जो पूरा पूरा फुल इम्पैक्ट है कंपनीज़ के रिवेन्यू के ऊपर, आरपू के ऊपर, हमें अभी तक पूरी तरीके से साफ-साफ नहीं दिखा है, राइट। तो अभी यहाँ पे इमीडिएटली तो नहीं, लेकिन हो सकता है इसी फाइनेंशियल ईयर के सेकेंड हाफ तक जाते जाते जो है आपको टैरिफ हाइक जरूर देखने को मिल सकती है। रिलायंस jio के एक्टिव सब्सक्राइबर्स का परसेंटेज 94% चढ़ के चला गया था, तो इसके पीछे की हिस्ट्री क्या, कहानी क्या है या इसके पीछे की मैथ्स क्या है, मैंने आपको बहुत अच्छे से कैलकुलेशन करके समझाई थी कि एक्टिव सब्सक्राइबर्स का परसेंटेज ऑब्वियसली बढ़ेगा जब टोटल नंबर ऑफ सब्सक्राइबर में से जो इनएक्टिव सब्सक्राइबर्स हैं अगर वो निकलेंगे तो ऑब्वियसली एक्टिव सब्सक्राइबर्स का परसेंटेज राइज करेगा।
वहीं हम भारती airtel की बात करें तो इसका एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र एक यानी 163 के आसपास निकल के आया है। और अगर ये रिवेन्यू आरपू लेवल एक से बढ़ा करके 200 के लेवल तक लेके जाना चाहता है भारती airtel, ये इसका टारगेट है। वहीं Vodafone Idea की तरफ से किसी भी तरीके से अभी भी 114 के आरपू लेवल को ऊपर लेके जाए। देखिए, अगर सेकेंड राउंड ऑफ टैरिफ अगर होती है तो डेफिनेटली यहाँ पे एक बात तो तय है कि कंपनीज़ के आरपू लेवल्स में इंक्रीमेंट होगा। लेकिन देखिए, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, प्लस एंड माइनस। कोई चीज़ प्लस भी है, कोई माइनस भी है, दोनों में हम दोनों को कंसीडर करते हैं, फिर हमें देखता है कि जो बढ़िया है उसके हिसाब से हम डिसीजन लेते हैं। तो यहाँ पे टैरिफ हाइक अगर होती है तो डेफिनेटली इनके आरपू लेवल में इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, ये प्लस साइड है। लेकिन नेगेटिव साइड ये है कि बहुत से ऐसे लो लो पेइंग कस्टमर्स हैं जो डेफिनेटली जो नहीं चाहेंगे कि ऐसा हो। देखिए, यहाँ पे मेरे हिसाब से कंपनी को बीच का रास्ता निकालना चाहिए। बीच का रास्ता यहाँ पे मतलब ये है कि ऐसा कुछ लेके आओ कि जो लो वैल्यू कस्टमर्स हैं या लो पेइंग कस्टमर्स हैं वो आपके नेटवर्क से जुड़े भी रहें, ठीक है, वो उनके नेटवर्क से जुड़े भी रहें, प्लस साथ साथ में जो हाई पेइंग कस्टमर्स हैं या जो हाई वैल्यू कस्टमर्स हैं वो अपने सहूलियत के हिसाब से जो उनको बेटर है उस हिसाब से वो रिचार्ज प्लान कराएं। अब बिल्कुल भी नेटवर्क से उखा मतलब इनको उखाड़ के फेंक देना यानी विदाउट कर देना ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो भी तो हमारे देश के नागरिक हैं। क्या लो पेइंग कस्टमर्स के लिए इंडिया नहीं है? क्या लो लो पेइंग कस्टमर्स के लिए टेलीकॉम सर्विस नहीं रहेगी? क्या वो फैमिली नहीं है उनकी? क्या वो उनका काम नहीं है? क्या वो जीते नहीं हैं? क्या वो पैसा नहीं कमाते हैं? उनको भी ज़रूरत होती है, लेकिन वो कम कमाते हैं, कम कमाते हैं तो कम खर्चा करते हैं, कम खर्चा करते हैं, कम हिसाब हिसाब से चलते हैं। महीने का पूरे अगर दो हज़ार रुपये कोई परिवार कमा रहा है तो दो हज़ार रुपये में अब सौ रुपये आज की डेट में एक नेटवर्क को कनेक्ट करने के लिए चार्ज कर रहा है कि नहीं रिचार्ज कर रहा है, बताइए। तो उन्नीस सौ रुपये में अपना घर चला रहा है और यही रिचार्ज अगर सौ से डेढ़ सौ मान लो कर दिया जाता है एक लोवेस्ट वैल्यू पे अगर हम देखें, लोवेस्ट एंड पे देखें तो दो हज़ार में से डेढ़ सौ रुपया एक परिवार का एक रिचार्ज एक फ़ोन के सिम कनेक्शन के लिए चला जाएगा हर महीने। तो फिर ये कितना उसके लिए महंगा लोड पड़ रहा है, कितना बड़ा लोड पड़ रहा है। तो सरकारों को और प्लस टेलीकॉम ऑपरेटर्स को इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आरपू को इंक्रीज़ करने की प्लानिंग करनी चाहिए। और मेरे हिसाब से यहाँ पे एक बीच का रास्ता निकालना चाहिए जो कम से कम जो लो वैल्यू कस्टमर्स हैं उनके उनका उनके इक्वेशन भी बैलेंस रहे, प्लस जो इनकी डिमांड है आरपू को लेकर के वो भी बना रहे। तो एक्टिव सब्सक्राइबर्स या जो डेटा कंज्यूमर्स हैं उनके लिए थोड़ा सा प्राइस हाइक कर दो, लेकिन एक लोवेस्ट नंबर पे या एक एंड कस्टमर्स को जोड़ के रखने के लिए, बनाए रखने के लिए आपको सौ रुपये भी नहीं, कम से कम आपको जो है पचास रुपये तक या चालीस रुपये तक का कोई ऐसा प्लान लेके आना चाहिए जो आपको इन लो वैल्यू कस्टमर्स को अपने नेटवर्क से ऐड करके कनेक्टेड करके रखने में मदद करे।
आप किसी को फोर्सफुली नहीं कर सकते कि आप मेरे सिम को रिचार्ज करो नहीं तो हम आपकी सिम को डीएक्टिवेट कर देंगे, तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो डीएक्टिवेट कर देगा। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो यहाँ पे टेलीकॉम ऑपरेटर्स को थोड़ी समझदारी दिखानी चाहिए, लूटने के चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए। हाँ, माना कि सरकार लूट रही है आप लोगों को, टेलीकॉम ऑपरेटर्स को, सरकार तो सबसे बड़ी लुटेरी है, सरकार ही तो सबसे बड़ी लुटेरी है। अगर सरकार अगर ईमानदारी से अच्छी नीयत से काम कर रही होती तो टेलीकॉम कंपनीज़ को ज़रूर प्रॉफिट हो रहा होता और टेलीकॉम कंपनीज़ ये ना करती। इन सब के पीछे सरकार रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन टेलीकॉम ऑपरेटर्स को भी अपने लेवल से सोचना चाहिए कि एक अज्ञान आदमी के साथ आप भी अज्ञानता दिखाएंगे तो फिर आप में और अज्ञानी में फ़र्क क्या रह जाएगा। हम्म, मेरी बात समझ रहे हैं? तो टेलीकॉम ऑपरेटर्स को एक ऐसा प्लान लेके आना चाहिए जो लो वैल्यू कस्टमर्स हैं उनको नेटवर्क से कनेक्टेड रखें, उसको वीड आउट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, right. They are also citizens of India. वो कहाँ जाएंगे, कौन सा नेटवर्क यूज़ करेंगे यार, उनके लिए भी तो आप सोचो। बाकी आप हाई वैल्यू कस्टमर्स के लिए आप आरपू बढ़ाने के लिए आप टैरिफ हाइक सेकेंड राउंड का आप थर्ड राउंड भी करो, फोर्थ राउंड भी करो, लेकिन उनके लिए भी ध्यान से सोचना पड़ेगा। मेरी बात समझ रहे हैं दोस्तों? आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताइए। आगे मिलते हैं आपसे नेक्स्ट कुछ डिस्कस करते हुए। Till then take care.